नमस्कार आदाव एटीन डाइव इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ अक्रम अली हमारे साथ आरजीडी के MP और वरिस नेटा आरजीडी के अस्वाक करीम साहब आईए उनसे बात करते क्या भी जूपर इंद्रतान में मुल्क में ये सियासी दोड़ चल दा उसके बारे और यहां की जनता देख रही है कि किस चरह से हमें गठवंदन को जीताना है कि कि पार्टियां आपके साथ हैं देखे हम लोग राश्चिय जनता दर कॉंग्रेस माले और CPI हमारा एक मजबूत गठवंदन है ये गठवंदन की सरकार बनने जा रही है 15 साल तक जो NDA सरकार ने बिल्कुल ही बिहार को बरबाद करने का काम किया उसको देखते हुए यहां की जनता बिल्कुल ट्रस्ट है और NDA को हराना चाहती है भगाना चाहती है बिहार से और गठवंदन की सरकार बनाना चाहती है उसका और भी कई कारण है हमारा जो नेता है राक्षिय जनता दल का जजस्वी जी उसने अहवान किया बिहार के नौजवानों से कि आपको हम नौकरी देने का काम करेंगे आपको रोजगार देने का काम करेंगे आपको जब सरकार बनेगी तो लोन देकर बिजनस करने का काम करेंगे शिक्षा के छेत्र में जो पंदरा साल में जो परबादी हुई है इस बिहार की उसको हम फिर से सजाने का काम करेंगे लोगों को शक्षनिक संस्तान की जो बत्तर हालत है उसको सवारने का काम करेंगे आगे बढ़ाने का काम करेंगे, अच्छे शिक्षा देने का काम करेंगे, शिक्षा का अस्तर पूझा करने का काम करेंगे, इसलिए कि बेगर शिक्षा के किसी भी परदेश की या देश की इकोनोमी मदबूत नहीं हो तकी है, इसलिए शिक्षित करना सबों को जरूरी है, उस जवाज देने के लिए और भी दूसरे लोगों को आगे बढ़ाने के लिए स्वस्थ रखने के लिए कई योजना बनाई गई है राक्षिय जनतादिर के दुआरा साथ-साथ मजदूरों को वरीबों को रोजगार कैसे मिले उनको रोजाना रोजगार कैसे दिया जाए उस जो परहे लिखे नहीं हैं, उनके ये भी कार्जकरम बन रहा है, जब तक विहार में इंडरस्ट्री नहीं लगेगा, तब तक पलायन नहीं रुकेगा, और जब तक पलायन नहीं रुकेगा, हमारा गरीब मजदूर दरदर की भोकरे खाता रहेगा, कभी पंजाब, कभी आताम, अपने इस पोविड में, कि किस तरह परिशान हुए हैं, हमारे मजदूर, हमारे लोग किस तरह परिशान हुए हैं, इन सब पर समिच्छा किया है, इन सब पर से जशिवी जी ने बैट कर, हम लोगों के साथ मिल कर, कैसे मदबूत होगा हमारा बिहार, यहां की जनता कैसे सा होगी कैसे रोज़दार मिलेगा किस तरह से इंड्रेस्ट भी कुरेगा उस पर काफी मन्थन हो चुका है इसको लिहार की जनता जान चुकी है और तरफा देख रही है अभी गटबंदन की तरफ के गटबंदन की सरकार कैसे बनाई जाए और हर तरफ हल चड़ है गटबंदन क सरकार बनाने के लिए और हम आशक ही नहीं करते हैं बलके यखिन है कि तजासरी जी हमारा मुंतरी बनेगा हमारा गटबंदन का बहुत बहुत सुख्या हमसे बात करने के लिए अभी हमसे बात कर रहते हैं असपाक करीम साहब एटियन लाइव इंडिया अक्रम अली पटना